नमस्कार हिंदुस्तान, मैं आपके साथ आरजे Poonam Sharma और आप सुन रहे हैं Radio Hindustan. जी हां, हाजिर हूं बॉलीवुड की कुछ खास चटपटी खबरें लेकर Bukhaare Bollywood में। जी हां, केएफसी पार्ट फर्स्ट की अपार सफलता के बाद यश कपूर आपको नजर आएंगी एक बार फिर से दमदार लुक में केएफसी पार्ट टू में, जिसको देखने के लिए दर्शक कुछ खास ही उत्साहित हैं। इसका पोस्टर तो रिलीज कर दिया गया है और जानकारी मिली है 27 मार्च शाम को इसका पहला ट्रेलर भी रिलीज कर दिया जाएगा। वहीं बॉलीवुड बादशाह को लेकर खास चर्चा में है कि अपनी आने वाली फिल्म पठान का टीजर जिन्होंने रिलीज कर दिया गया है, अभी दो दिन पहले बुधवार को ही रिलीज कर दिया गया है। दर्शक इसे लेकर खास उत्साहित हैं। करिश्मा कपूर जो कि कोरोना पॉजिटिव बताई जा रही हैं, जिसमें कि करीना कपूर ने अपने एक वीडियो वायरल करा और उसमें उनके स्वास्थ्य के बारे में बताया कि अभी वो ठीक हैं, सामान्य जानकारी है, कुछ खास चिंता की बात नहीं है, उन्होंने अपने वीडियो में बताया। इनको लेकर कोई और जानकारी होगी तो बिल्कुल आपको बताया जाएगा। वहीं अक्षय कपूर की आने वाली फिल्म पृथ्वीराज के बार बार चर्चा में है, जो कि जिस आ, उसकी रिलीज डेट 21 जनवरी बताई जा रही थी। कोरोना की तीसरी वेव को देखते हुए इसकी डेट चेंज करी, रिलीज डेट इसकी चेंज करी, जो जो कि 10 जून को बताई जा रही है। अब एक बार फिर से इसकी रिलीज डेट चेंज हुई है, जून के पहले हफ्ते में ही इसको रिलीज कर दिया जाएगा। तारीख में कोई खास बदलाव नहीं किए गए हैं। रणबीर कपूर की आने वाली फिल्म जयेश भाई जोधर, जो कि 13 मई को रिलीज होने वाली थी, इसमें वो एक अलग किरदार में नजर आ रहे हैं। इसमें भी एक अलग अलग स्टाइल में नजर आएंगे, जिसमें कि उन्होंने जैसे अलग अलग इस फिल्म में उन्होंने अलग अलग हीरो के स्टाइल के बारे में जिक्र किया है, जिसमें कि वो इसमें इसी किरदार में इस फिल्म में नए तरीके से नजर आएंगे। वहीं करण जौहर की अपकमिंग फिल्म बेधड़क, जिसके बारे में उन्होंने खुलकर बात करी और उन्होंने अपने नए कलाकार भी इंट्रोड्यूस कराया। इसमें शनाया कपूर, गुरफतेह सिंह, लक्ष्य लालवानी आपको देखेंगे। शनाया कपूर की ये पहली फिल्म है। वहीं गदर फिल्म पार्ट टू को लेकर दर्शकों में खास उत्साह है कि इसकी कहानी किस तरह से होगी, क्या रहेगा, उसको जानकारी लेना चाहते हैं दर्शक अभी पार्ट टू को लेकर। लेकिन इसमें एक खास बात यह बताई जा रही है कि इसकी इस फिल्म में दो पुराने गाने उड़जा काले कावा और मैं निकला गड्डी लेकर दोबारा से शायद इंक्लूड किए जाएंगे। अभी ये खबर हमें प्राप्त हुई है जो कि हम आपको बता रहे हैं। आगे जो भी होता है हम बिल्कुल इसके बारे में आपको बताएंगे। कॉमेडियन एक्टर सुनील ग्रोवर को लेकर पहली बार मीडिया ने उनसे बात करी। वो एयरपोर्ट पर कैप्चर हुए, उनकी बाईपास सर्जरी हुई थी। दर्शक उनके स्वास्थ्य को लेकर खासी चिंता में थे। अभी उनकी तबीयत ठीक नहीं थी, लेकिन उन्हें पहली बार एयरपोर्ट पर कैप्चर किया गया और उन्होंने अपने स्वास्थ्य के बारे में बताया कि अब मैं ठीक हूं, स्वास्थ्य मेरा अब सही है। तो इन्हीं खबरों के साथ मैं अभी आपसे विदा लेती हूं। मैं आरजे Poonam Sharma, आप सुन रहे हैं Radio Hindustan.